जिंदगी का कैलकुलेशन बहुत बार किया होगा, लेकिन सुख दुख का अकाउंट कभी समझ नहीं आया होगा। जब टोटल किया तो समझ आया, कर्म के सिवा कुछ भी बैलेंस नहीं बचता। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर और साप्ताहिक राशिफल के इस विशेष एपिसोड में। शुरू करने से पहले आपको यह बताना चाहूंगा कि यह राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। जिन्हें अपनी चंद्र राशि का ज्ञात न हो या कुंडली न बनवाई हो, आप सभी अपने नाम अनुसार इसे देख सकते हैं। और हर राशि शुरू करने से पहले उस राशि के नामाक्षर आपको स्क्रीन पर जरूर दिए जाएंगे। ये राशिफल आने वाले सप्ताह की आपको जानकारी देने के लिए बनाया जा रहा है, पर कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं, आने वाले कल के लिए महत्वपूर्ण निर्णय लेना चाहते हैं, तो उसके लिए साप्ताहिक राशिफल पर बहुत ज्यादा आप अपना विश्वास नहीं लगा सकते। ऐसा इस वजह से क्योंकि हर कुंडली अलग होती है, हर कहीं पे चर्चाएं अलग होती है, ग्रह की स्थिति अलग होती है, तो दशाएं भी अलग होती हैं। ग्रह नक्षत्र अपना प्रभाव डालते हैं और आपके जीवन में आने वाले निर्णय पर अपना पूरी तरीके से प्रभाव डालते हैं। अगर आप मिलना चाहते हैं या टेलीफोनिक कंसल्टेंसी कराना चाहते हैं, संभावनाओं को स्पष्ट तौर पर जान करके कदम उठाना चाहते हैं, तो बाद में सोचने के काश मगर अगर ऐसे न किया होता, तो एक बार विश्लेषण करवाना आपके लिए महत्वपूर्ण निर्णय हो सकता है। आपको उसका फायदा जरूर मिल सकता है। अब इस चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो शुरू करने से पहले कृपया कर इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आप मेरा और मेरी टीम का मोटिवेशन अवश्य बढ़ा सकें। अब इस सप्ताह की राशिफल की शुरुआत होने वाली है 23 सितंबर से। 23 से लेके 29 तारीख की हम यहां पर चर्चा करेंगे। तो चंद्रमा पर एक नजर डालते हैं। तो सबसे पहले 23 सितंबर को वृषभ राशि में चंद्रमा रहेंगे। 24 सितंबर को मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे सुबह नौ बज के छप्पन मिनट पर और वहीं पे विराजित रहेंगे 25 तारीख को भी। 26 सितंबर कर्क राशि में प्रवेश करेंगे शाम को पांच बज के तेरह मिनट पर और 29 सितंबर को चंद्रमा सिंह राशि में प्रवेश कर इस सप्ताह का भ्रमण पूरा करेंगे। इस सप्ताह की ग्रह स्थिति में परिवर्तन पर भी एक नजर डालनी जरूरी है। तो यहां पे आपको यह भी बता दूं कि 23 सितंबर को बुध कन्या राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं और इसके लिए राशि अनुसार जानकारी आपको इस चैनल पर उपलब्ध करा दी गई है। अब बिना देरी के शुरुआत करते हैं साप्ताहिक राशिफल की और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि से।
तो ये सप्ताह मेजॉरिटी अगर देखा जाए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ है, क्योंकि ऐसे समय में अपने काम को अंजाम देना, अपने कामों को इस समय में आगे बढ़ाना, यह आपके लिए आसान देखने को अवश्य मिलेगा। खास तौर पर ऐसे समय में इन्वेस्टमेंट्स करना आपके लिए शानदार सिद्ध होगा। पर इस बात का ध्यान रखिएगा, 27, 28 और 29 तारीख इन दिनों में थोड़ा सा सावधानी पूर्वक अगर इन्वेस्टमेंट किया जाए बेहतर रहेगा। किसी को पैसे भी दे रहे हैं तो हफ्ते की शुरुआती समय में पैसे दे देना आपके लिए शुभ साबित ज़रूर होगा, क्योंकि उस पैसे को देने से वापस मिलने की आशंका या ये कहा जाए उसके चांसेस अवश्य आपके लिए बने रहेंगे। पर एक बात का अवश्य ध्यान दें, चाहे व्यापारी वर्ग है या नौकरी पेशा इंसान, अगर किसी भी तरीके से करियर में एडवांसमेंट चाहते हैं, स्पीडीली ग्रोथ चाहते हैं, तो ऐसे समय में हफ्ते की जो शुरुआत आपको 4 दिन मिल रही है वहां पर अपने आप को झोंक दीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर अवश्य रहेगा। इसके बाद में जो हफ्ते के लास्ट के 3 दिन रहेंगे वहां पे थोड़ा सा परहेज करते हुए स्टेडिली ग्रोथ की तरफ आपको फोकस ज़्यादा करना होगा। ऐसे समय में एक बात का व्यापारी वर्ग अवश्य ध्यान दीजिएगा कि मौखिक रूप से झगड़े जो हैं वो आपको परेशान अवश्य कर सकते हैं और संतान के साथ में ऐसे समय में मतभेद जो हैं वो भी आपके उभर करके सामने आ सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों को ऐसे समय में प्रमोशन को लेकर के ज़्यादा चर्चाएं नहीं करनी चाहिए है। पर एक बात का फिर भी ध्यान दीजिएगा कि ये समय जो आपको मिल रहा है अपनी स्किल्स को डेवलप करने के लिए सबसे बेहतरीन समय है और ऐसे समय में अगर किसी भी तरीके से कोई अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है तो उसको let go मत कीजिएगा। फिर बात होती है गृहिणी की, तो आप भी ऐसे समय में जो चाहती हैं बड़ी आसानी से मिल सकता है, पर कहीं ना कहीं पे जो अहंकार होता है, ईगो होता है, उस बात की यहाँ पे परेशानी आपको देखने को मिल सकती है। खास तौर पे 27, 28 और 29 तारीख को यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा संभल करके चलना है, क्योंकि सासू माँ के साथ में ऐसे समय में कहीं ना कहीं कोई परेशानी, कोई विवाद जन्म ले सकता है। तो वहीं ऐसे समय में किसी प्रॉपर्टी पे चर्चा अगर घर में चलती है तो वहाँ पे मौन रहना, शांत रहना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। ऐसे समय में अपने पत्तों को सामने रखने की गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। यंगस्टर्स की अगर बात कही जाए तो खास तौर पे जो स्टूडेंट्स हैं इस समय में अगर फॉरेन एजुकेशन के लिए या फिर किसी कॉलेज के एंट्रेंस एग्जाम्स देना चाहते हैं तो हफ्ते की शुरुआती समय जो है वहाँ पे आपको आगे बढ़ना बेहतर रहेगा। अगर सेकेंड हाफ के अंदर अगर आप शेड्यूल कर रहे हैं तो वहाँ पर थोड़ी सी परेशानियाँ आपको देखने को मिल सकती हैं। खास तौर पर जो रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे थे उस रिजल्ट के अंदर सेटिस्फैक्शन मिसिंग हो सकता है। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो वृषभ राशि के लिए राशि भाव में चंद्रमा रहेगा 23 तारीख को, जहां से भ्रमण होते हुए हफ्ते के अंत में वो फोर्थ हाउस में प्रवेश करने वाले हैं। ओवरऑल ये सप्ताह देखा जाए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। खास तौर पर ऐसे समय में ड्रीम्स कम ट्रू वाली सिचुएशन को आप यहां पर होता देख सकते हैं। जहां पे हाथ डालोगे पैसा आसानी से खींच के बाहर निकाल पाओगे। जहां पैसा किसी को दे रखा है, अटका हुआ था, तो उसको इस समय में वापस पाने का प्रयास कीजिएगा, आपको बड़ी आसानी होगी। तो वहीं पे ये भी चीज़ इस समय देखने को मिलेगी, कोई ना कोई बड़े इन्वेस्टमेंट को लेकर के यहाँ पर निर्णय अपने घर परिवार के साथ में आप लेते नजर आ सकते हैं।
बात करें व्यापारी वर्ग नौकरी पेशा लोगों की, तो ये सप्ताह अपने आप को झोंक देने का है अपने काम के अंदर। जो परिश्रम करेगा, जो मेहनत करेगा, उसको लक का फेवर अवश्य मिलने वाला है। और लक का फेवर ही नहीं बल्कि ऐसे समय में काफ़ी ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं जिनसे कि अपने करियर में फास्ट पेस्ड ग्रोथ आपको देखने को मिल सके। अभी तक जो अटका हुआ महसूस कर रहे थे, कहीं ना कहीं पे बहुत ज़्यादा परेशानियां मानसिक तौर पे आप झेल रहे थे, जो एक्सपेक्ट कर रहे थे बिजनेस को परफॉर्म करना वो नहीं कर पा रहा था, उन चीज़ों की चिंताओं को लेकर ग्रस्त थे, तो अब फाइनली इन सभी चीज़ों से आप आगे बढ़ने वाले हैं। ये समय के अंदर अच्छी कमाई करने का मौका मिलने वाला है। तो वहीं पे इस समय में एसेट्स को लेके, लैंड प्रॉपर्टी बिल्डिंग को लेकर के कोई ना कोई घर परिवार के साथ में निर्णय लेना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर और फायदेमंद सिद्ध हो सकता है। नौकरी पेशा लोग हैं तो आपको भी कहूंगा कि प्रमोशन के चांसेस को अगर इस समय में टटोल करके देखना चाहते हैं, अपने सीनियर्स के साथ में बात करके देखना चाहते हैं, तो अवश्य आगे बढ़िए, आपको फेवरेबल रिस्पॉन्स ज़रूर मिलने वाला है। आपके फेवर्स इस समय में बहुत ज़्यादा, इस समय में सीनियर्स आपको लेकर के बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी हैं और आपके करियर में एडवांसमेंट को लेकर के भी वो सोच रहे हैं, जिस कारण से ऐसे समय में आपके लिए बेटर अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो सकती हैं। फिर बात होती है महिलाओं की, खासतौर पे गृहिणी की, तो आपके लिए सप्ताह ओवरऑल बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। ऐसे समय में ज़्यादा सोच करके या तो फिर छोटी-छोटी बातों को पिक करके परेशान होने से कोई मतलब नहीं निकलना है। जैसे आगे बढ़ते हैं, फ्री होकर के फ्री माइंड से इस समय में आगे बढ़िएगा, काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो घर परिवार की सुख सुविधाओं के लिए भी ऐसे समय में अगर आप कोई निर्णय लेंगे तो आपको उसका सही परिणाम अवश्य मिलने वाला है। और घर परिवार से इसी समय में आपको कोई ना कोई अप्रिशिएटिव थॉट या कोई अप्रिशिएटिव वर्ड्स ज़रूर सुनने का मौका मिलेगा। पर रविवार के दिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि वहां पर मौखिक रूप से या ये कहा जाए अपनी गलती ना होते हुए कहीं ना कहीं झुकने की ज़रूरत पड़ सकती है। यंगस्टर्स हैं तो यंगस्टर्स को भी यही कहूँगा कि ये समय अपने किसी एग्ज़ाम को देने के लिए, किसी टूर्नामेंट को खेलने के लिए बहुत शानदार है। खास तौर पे इसी टूर्नामेंट के लिए अगर कहीं बाहर यात्रा करनी पड़ रही है तो उस यात्रा से आपको कहीं ना कहीं बेहतर लोगों के साथ में मिलने का अवसर मिल सकता है, बेहतर लोगों का इस समय में सानिध्य प्राप्त हो सकता है। फिर बात होती है मिथुन राशि की, तो हफ्ते की शुरुआत फिर भी डगमगाते हुए हो रही है, पर ज़्यादा चिंता की बात यहाँ पर नहीं रहेगी, क्योंकि आपके लिए 24 तारीख की सुबह नौ बजकर के छप्पन मिनट पर फर्स्ट हाउस में चंद्रमा होगा, जो आपको एग्रेसिवली आगे बढ़ने के लिए प्रेरित भी करेगा, आपको डोमिनेटिंग भी बनाएगा और काफ़ी आपके निर्णय जो अदर झूल में अटके हुए थे वो इस समय में बाहर निकल आएंगे। काफ़ी कामों को लेकर के जो लेट लतीफ़ी दिख रही है या फिर अपने कामों को पूरा करने के अंदर, अंजाम देने के अंदर परेशानियां देखने को मिल रही हैं, वो आपके इस समय में सॉल्व ज़रूर होने वाली हैं। पर एक बात का फिर भी ऐसे समय में ध्यान दीजिएगा, ये एग्रेशन जो है डायरेक्टेड सही दिशा में होना चाहिए है, तब आपको उसका फायदा फिर भी मिल पाएगा। बात करें सबसे पहले व्यापारी वर्ग नौकरी पेशा लोगों की, तो ऐसे समय में इन्वेस्टमेंट्स करना, कमोडिटी मार्केट या बुलियन मार्केट से अच्छा फायदा कमाना, ये अवश्य देखा जा सकता है।
ऐसे समय में अगर कोई बड़ी डील आप यहाँ पे लेना चाहते थे तो उसके लिए खर्च भी आपको करना पड़ सकता है और ये खर्च कहीं ना कहीं आपके लिए वापस बहुत ज़्यादा या ये कहें कि मल्टीफोल्ड कमाने की अपॉर्चुनिटीज़ लेकर के ज़रूर आने वाला है। ऐसे समय में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की तरफ भी आपका झुकाव ज़्यादा बढ़ने वाला है, तो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की खरीदारी भी देखने को मिलेगी। और ऐसे समय में कहीं ना कहीं अपने अटके हुए कामों को ससुराल पक्ष के सपोर्ट से या ये कहा जाए उनके इन्फ्लुएंस से पूरा करवाने का प्रयास आपका सफल हो जाएगा। अब बात करते हैं नौकरी पेशा लोगों की, तो नौकरी पेशा लोगों को ऐसे समय में कहीं ना कहीं इस बात का ध्यान अवश्य रखना चाहिए है कि हफ्ते की शुरुआत में क्लाइंट्स के साथ में अगर मीटिंग रखी है तो वहाँ पर थोड़ा पेशेंस बनाए रखना होगा, या ये कहा जाए कि इमीडिएट रिस्पॉन्स जो आप चाहते हैं अपने वहाँ पे क्लाइंट्स से वो आपको शायद मिल ना पाए, जिसको लेकर के मूड डाउन हो सकता है, कॉन्फिडेंस एक बार के लिए हिल सकता है। पर कॉन्फिडेंस को हिलने मत दीजिएगा। ऐसे समय में थोड़ा प्रेशर बना करके रखिए, आपका काम बड़ी आसानी से इस समय में निकल पाएगा। क्योंकि जैसे ही मंगलवार के दिन फर्स्ट हाउस में चंद्रमा प्रवेश करेंगे, उसी के साथ में वहां पर आपके लिए स्टेडिली ग्रोथ भी लेकर के आएंगे और आपके काफ़ी काम जो हैं वो वहां पर एक के बाद में एक पूरे होते चले जाएंगे। अपॉर्चुनिटीज़ की इस समय में बारिश भी देखने को मिलेगी। तो वहीं पे यहाँ एक और बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है, खासतौर पे नौकरी पेशा इंसान है, आपको प्रमोशन को लेकर के अगर चर्चा करना चाहते हैं अपने सीनियर्स के साथ में, या तो फिर कंपटीशन से इस समय में जॉब ऑफर की अगर आपको प्राप्ति होती है तो आप आगे बढ़ सकते हैं, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद ज़रूर सिद्ध होगा। फिर बात करते हैं महिलाओं की, गृहिणी की। तो गृहिणी के लिए हफ्ते की शुरुआत थोड़ी डगमगाने वाली होगी, क्योंकि खास तौर पर ऐसे समय में अपने लाइफ पार्टनर के साथ में मतभेद जो है वो यहाँ पे चल रहे हैं। ये कहा जाए कि शनिवार और रविवार जो दिन रहा है, ये पिछला शनिवार और रविवार की हम बात कर रहे हैं, तो वहाँ पर जो मतभेद चल रहे थे उनको अब कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में डालने की ज़रूरत है, या ये कहा जाए कि जो भी वाद विवाद है उसको अब सुलझाने की ज़रूरत पड़ चुकी है। उसको सुलझा करके आगे बढ़ना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर रहेगा। रोमांस और रोमांच दोनों को ही इस समय में पनपने का मौका आपको देने की ज़रूरत है। फिर बात करते हैं यंगस्टर्स की, तो यंगस्टर्स के लिए भी ये सप्ताह काफ़ी ज़्यादा शुभ है। ऐसे समय में रिस्क अगर उठाना चाहते हैं तो रिस्क उठा करके आगे बढ़ सकते हैं, आपको वहाँ पर किसी भी तरीके से नुकसान नहीं मिलेगा। फिर बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए हफ्ते की शुरुआत अवश्य शुभ है, पर यह सप्ताह आपके लिए मिला जुला रहने वाला है, क्योंकि ऐसे सप्ताह में खास तौर पे डोमिनेशन की बात कही जाए तो ये परेशानी का कारण बन सकता है। हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी इस समय में आगे बढ़ सकती हैं। खास तौर पे इस बात का ध्यान दीजिएगा कि 24 तारीख को सुबह से लेकर के 26 तारीख की शाम तक ये समय जो है ये अपने मूड पर, अपने जुबान पर, अपने खान पान पर हर तरीके से इस समय में रोक लगाने का है, या ये कहा जाए कंट्रोल में लाने का है। श्राद्ध पक्ष चल रहा है, ऐसे में मांस मदिरा खाना या इसका सेवन करने से तो पहले ही आपको मना कर रहा हूं, पर ऐसे समय में इस बात का भी ध्यान दीजिएगा कि गलत वचन का उपयोग करना, गलत शब्दों का प्रयोग करना, गलत कमिटमेंट देना, ये इस समय में लीगल ट्रबल में आपको डाल सकता है।
ऐसे समय में जो व्यापारी वर्ग हैं, खास तौर पे एक बात का ध्यान दीजिएगा, अपने स्टाफ को किसी भी तरीके से इस समय में मोटिवेट करने के लिए झूठा दिलासा मत दीजिएगा। कोई भी ऐसा प्रॉमिस मत कर बैठिएगा जिसको लेकर के बाद में आपको लायबल रखा जा सके या खास तौर पे आपके खिलाफ लीगल एक्शन की कोई द्वार आप खुले छोड़ बैठें। ऐसे समय में नौकरी पेशा इंसान है तो आपको भी कहीं ना कहीं अपने खुद के ही कंपटीशन से इस समय में परेशान होना पड़ सकता है। पर एक बात का ध्यान दीजिएगा, खास तौर पे जो परेशानियां हैं ये महिला वर्ग से ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो अगर आप एमएनसीज़ में काम करते हैं, बड़ी कंपनीज़ में काम करते हैं, तो ऐसे समय में महिलाओं से अगर बात कर रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा संभल करके बात करने की ज़रूरत आपको पड़ने वाली है। ऐसे समय में जो आपका मजाक है वो गलत सेंस में लिया जा सकता है। आपके मजाक को इस समय में गलत सेंस में लेकर के कंप्लेंट भी दर्ज कराई जा सकती है, जिसके कारण आपके कैरियर में जो ग्रोथ थी उस ग्रोथ को किसी तरीके से इस समय में रोकने का प्रयास हो सकता है। इसके लिए थोड़ा अपने आप को संभाल करके चलें, पर फिर भी जो आगे का समय है 27 और 28 तारीख, वहां पर रिकवरी करने का मौका अवश्य मिलने वाला है। अब बात करते हैं महिलाओं की, तो महिलाओं के लिए समय अवश्य ही पॉजिटिव है, पर एक बात का ध्यान दीजिएगा कि ऐसे समय में दाम्पत्य जीवन के अंदर कहीं ना कहीं कटुता या वाद विवाद जन्म ले सकता है, ईर्ष्या भाव जन्म ले सकता है। दूसरों के साथ में इस समय में कंपैरिजन अपने लाइफ पार्टनर का, ये आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। आपके दाम्पत्य जीवन में इस समय में हद से ज्यादा खराब वचन का उपयोग हो, या ये कहा जाए कि गलत शब्द का प्रयोग कर अपने गुस्से को जाहिर करने की बात हो, उससे आप परेशान हो सकती हैं। यहाँ पे जितना हो सके अपने आप को संभालने का प्रयास करना है और ख़ास तौर पे अगर विवाद कोई सामने दिखता है तो वहाँ से बच करके निकलने का प्रयास आपको अवश्य करना होगा। अपने काम से काम इस सप्ताह अगर कर सकते हैं, या ख़ास तौर पर 24 की सुबह से लेकर के 26 की शाम तक अगर शांति बनाए रख सकते हैं तो बेहतर रहेगा। ये आपकी फैमिली लाइफ को और आपकी पर्सनल लाइफ दोनों को ही काफ़ी ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए चीज़ कह रहा हूँ। एक छोटा सा अगर उपाय कर सकते हैं तो अवश्य ही ये आपको मंगलवार के दिन से शुरू करना है, जब अपने घर के अंदर सूखी मिर्च जो होती है, लाल मिर्च, उसके बीज लेकर के तवे पर जैसे ही हस्बैंड घर में पहुंच जाते हैं ऑफिस से, तब उनको तवे पर गर्म कर दीजिएगा। उसका धुआं जो है वो घर में होना चाहिए है। उसके पश्चात ये दो दिन के लिए उपाय करके आप अपने जीवन में बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकते हैं। खासतौर पे जो वाद विवाद है उससे कुछ हद तक आपको छुटकारा या राहत मिल सकती है। अब बात करते हैं सिंह राशि की। तो अवश्य ही यह हफ्ता आपके लिए बड़े अचीवमेंट्स का है, बड़े रिस्क लेने का है और रिस्क से फायदा कमाने का भी है, क्योंकि ऐसे समय में चाहे पारिवारिक दृष्टिकोण से कहा जाए, चाहे दाम्पत्य जीवन से कहा जाए या निवेश की स्थिति कही जाए, ये इस समय में आपके लिए सुखद अवश्य बनी हुई है। पर एक बात का ध्यान दीजिएगा, 27 और 28 तारीख को थोड़ा सा संभालना अपने आप को पड़ सकता है। खासतौर पे हेल्थ रिलेटेड परेशानियां उस समय में उजागर हो सकती हैं, यही कहा जाए वायरल फीवर के कारण परेशान होना पड़ सकता है।
सबसे पहले बात करेंगे व्यापारी वर्ग और नौकरी पेशा लोगों की, तो ये सप्ताह आपके लिए बड़े अचीवमेंट्स लेकर के आने वाला है। कैश में ग्रोथ इस समय में देखने को मिलेगी। फाइनेंशियली इस समय में पोजीशन आपकी बेहतर होती नजर आने वाली है। ऐसे ही समय में इस बात का भी ध्यान दीजिएगा कि खास तौर पे ये समय आपको कहीं ना कहीं से अनएक्सपेक्टेड गेन्स पहुंचा सकता है और थोड़ा अपनी टीम पर अगर आप इस समय में एग्रेसिवली आगे फॉरवर्ड मूव होते हैं या उनको इंस्ट्रक्शंस देते हैं तो ये आपके लिए और ज़्यादा बेहतर परिणाम लेकर के आ सकता है कमाई के तौर पे। फिर बात करते हैं नौकरी पेशा लोगों की, तो नौकरी पेशा लोगों के लिए फाइनेंशियल ग्रोथ तो लेके आ ही रहा है। ये समय आपके लिए रिस्क उठाने का भी हो सकता है। कोई इन्वेस्टमेंट को लेकर के आगे बढ़ना चाहते हैं तो अवश्य ही आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकता है। ऐसे समय में एक बात का ध्यान दीजिएगा, खास तौर पे जो नौकरी पेशा इंसान है 27 और 28 तारीख को थोड़ा अपने ऑफिस में संभल करके रहना है। शुक्रवार और शनिवार दो दिन जो हैं आपके लिए ये कष्टकारक बन सकते हैं। खास तौर पे हेल्थ रिलेटेड परेशानी यहाँ पर बढ़ सकती है। यही कहा जाए वायरल फीवर है, माइग्रेन की समस्या है, थकान और कमजोरी है, उनसे इस समय में जूझना पड़ सकता है। इस बात का ध्यान रखते हुए इस सप्ताह को बेहतरीन बनाने के लिए आपको आगे लगातार प्रयास करते रहने होंगे। फिर बात होती है महिलाओं की, खासतौर पे गृहिणी की, तो गृहिणी ऐसे समय में अपनी कोई भी इच्छा प्रकट कर दे बड़ी आसानी से इस समय में स्वीकार की जा सकती है। यहाँ पे अपनी यहाँ पे अपने बच्चों के एजुकेशन को लेके, उनके स्ट्रीम को लेकर के अगर कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, कोई काउंसलिंग के लिए जाना चाहते हैं, तो अवश्य ही इस समय में आपका सिक्का चलने वाला है। आपके नोन सोर्सेज जो हैं उनसे फ़ायदा यहाँ पे ज़रूर आपको और आपके परिवार को मिलेगा। या ये कहा जाए बच्चों की बेहतर एजुकेशन को लेकर के डिसीजन लेने का इस समय में मौका आपके हाथों में है। कहा जाता है the balls in your court, तो वही चीज़ इस समय में आपको देखने को मिलेगी कि अंतिम डिसीजन जो है वो आपके हाथों में होगा। पर रविवार का दिन जो है वो सबसे ज़्यादा बेहतरीन रहने वाला है, जहां पे फंड्स का मैनेजमेंट कहा जाए या ये कहा जाए डिसीजन फाइनली जो लेने की बात है वो वहां पर करते नजर आएंगे। पर शुक्रवार और शनिवार को थोड़ा सा परहेज कीजिएगा, क्योंकि वहां पे दाम्पत्य जीवन हो चाहे बच्चों के साथ में हो, मतभेद उभर करके कहीं ना कहीं आपको डगमगा सकते हैं। आपके कदम जो आगे बढ़ रहे हैं उनको इस समय में रोकने का प्रयास किया जा सकता है। अब बात करते हैं कन्या राशि की, तो कन्या राशि के लिए राशि भाव से चंद्रमा नाइन्थ हाउस में विराजित हैं जब हफ्ते की शुरुआत हो रही है। पर ओवरऑल अगर यह हफ्ता देखा जाए तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। ऐसे समय में कोई भी रिस्क उठाना चाहते हो, किसी तरीके से आगे बढ़ना चाहते हो, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी सिद्ध होगा। खासतौर पर ऐसे समय में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की खरीदारी, घर परिवार के अंदर किसी न किसी सुख सुविधा को बढ़ाने के लिए प्रयास अगर आप करेंगे तो बड़ी आसानी से ये होता नजर आ सकता है। ऐसे समय में एक बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, व्यापारी वर्ग नौकरी पेशा लोग जो हैं सोमवार के दिन अपने दिल को यहाँ पे संभाल करके रखना है, क्योंकि काफ़ी ऐसे डिसीजंस या ये कहा जाए अनएक्सपेक्टेड खर्चे जो सामने आ रहे हैं उनको लेकर के आप स्ट्रेस में आ जाएंगे, उससे थोड़ा बच करके चलिएगा, क्योंकि बिना बात ही ओवर स्ट्रेस अपने ऊपर आप हावी कर बैठेंगे, जिसके कारण जो काम कर रहे हैं वहाँ पे डिसीजंस अपने चेंज कर लेंगे, इससे आपको बच करके रहना है।
ऐसे समय में एक बात का और ध्यान दीजिएगा, जो भी बिजनेस सर्कल से हैं ऐसे समय में अगर अपनी नेटवर्थ बढ़ाना चाहते हैं तो नेटवर्क को भी इस समय में बढ़ाने की ज़रूरत है। लोगों के साथ में मिलिए, उनके साथ में जाकर के चर्चाएं कीजिए, कहीं ना कहीं किसी कॉन्फ्रेंस के अंदर इस समय में भाग लीजिए, आपके लिए नेम और फेम भी लेकर के आएगा, तो वहीं पर आपके नेटवर्क को भी इस समय में बढ़ाएगा। मार्केट में गुडविल भी बढ़ने वाली है। और ऐसे समय में जो अटका धन है या ये कहा जाए कि कोई डिस्प्यूट में प्रॉपर्टी थी तो उसके रिलीज़ होने के आसार इस समय में ज़्यादा नज़र आ रहे हैं और ऐसे समय में लीगल ट्रबल से भी आप अपने आप को सुरक्षित ज़रूर कर पाएंगे। फिर बात होती है नौकरी पेशा लोगों की, तो नौकरी पेशा लोगों को भी ऐसे समय में थोड़ा रिस्क उठाते हुए आगे अवश्य बढ़ना चाहिए, क्योंकि ये समय फास्ट ग्रोथ दे सकता है। अपने कलीग्स हैं, आपके स्टाफ मेंबर्स हैं, उनके साथ में इस समय में ट्यूनिंग ज़्यादा अच्छी बैठ जाएगी, जिसके कारण अपने काम जो हैं वो दूसरों से किस तरीके से निकलवाना है वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा मदद ज़रूर मिलने वाली है। अब ऐसे ही समय में बुध भी आपके लिए कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। ऐसे समय में बुध भी आपके लिए फर्स्ट हाउस में ट्रांजिट करने वाले हैं। अब ओवरऑल सिचुएशन जो है ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, पर एक बात का ध्यान दीजिएगा, रविवार का दिन जो है ये कहीं ना कहीं पारिवारिक कलेश को उत्पन्न कर सकता है, या ये कहा जाए जो स्थितियां आपने सोची थी इस हफ्ते में उनको पूरा करने के लिए जद्दोजहद जो है वो वहाँ पर ज़्यादा लगने की यहाँ पे चांसेस बढ़ सकते हैं। अब ऐसे समय में जो महिलाएं हैं, खासतौर पे गृहिणी हैं, हाउस वाइफ्स हैं, होम मेकर्स हैं, आपको ये कहना चाहूँगा कि ये समय अपने लिए आगे बढ़ने के, अगर कोई छोटा मोटा काम भी करके अगर आप देखना चाहते हैं, या ये कहा जाए अपने ही घर से, अपने ही आंगन से किसी चीज़ की शुरुआत करना चाहते हैं, किसी बिजनेस की, तो ये एक ट्रायल रन जिसे कहा जाता है, फिर वो चाहे पापड़ बना करके काम हो या फिर अचार बना करके हो, कोई बुटीक का काम हो, अगर ऑलरेडी आप कर रहे हैं तो उसमें इस समय में आपको शानदार तरीके से आगे बढ़ने का मौका मिल सकता है। काफ़ी अच्छे ऑर्डर्स या ये कहा जाए बल्क ऑर्डर जो है फैमिली का, वो आपको इस समय में ज़रूर मिल सकता है। पर एक बात का ध्यान दीजिएगा कि हफ्ते के अंत में जाते हुए फाइनेंशियल क्रंच का सामना करना पड़ जाएगा। अब बात होती है विद्यार्थियों की, यंगस्टर्स की, तो ऐसे समय में अट्रैक्शन पावर है, कॉन्फिडेंस है और पॉसिबिलिटीज सामने बहुत हैं। इस समय का अगर सही उपयोग किया जाए तो अपने करियर में आगे बढ़ने के लिए जो प्रयास हैं वो सफल होते नजर आएंगे। ऐसे समय में एक बात का ध्यान दीजिएगा, जो रिलेशनशिप में है, आशिकी में डूबे हैं, आपको इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है कि रविवार के दिन थोड़ा परहेज करते हुए अपने पार्टनर से दूरी बना करके रखिएगा, खासतौर पे जो इनफॉर्मल रिलेशनशिप्स में है, शादीशुदा नहीं है, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं खर्च बढ़ जाएगा, या ये कहा जाए फोर्सफुली खर्च करने पर मजबूर कर दिए जाओगे। इससे अपने आप को बचाने का प्रयास आपको पूरा करना है। अब बात करते हैं तुला राशि की, तो अवश्य ही ये सप्ताह की शुरुआत जो है वो डगमगाते कदम से हो सकती है, कम कॉन्फिडेंस के साथ में हो सकती है, हेल्थ साथ नहीं निभा रहा हो इस बात की भी शिकायत आप करते नजर आएंगे, पर समय पर सब चीज़ों को वापस से संभालने का अवसर भी मिल सकता है। ये सप्ताह टोटल वेस्ट नहीं कहा जाएगा।
थोड़ा सा इस समय में चीज़ों से बचते बचाते निकलने की ज़रूरत आपको ज़्यादा पड़ने वाली है, क्योंकि 26 तारीख की शाम को पाँच बजकर के तेरह मिनट तक जो सिचुएशन है वो स्ट्रेसफुल हो सकती है। हेल्थ साथ नहीं निभाए, पैसे किसी को उधार दे दिए हैं, वहाँ पर वापस मांगने के लिए जाएं तो अभी बंदोबस्त नहीं हो पा रहा, इन चीज़ों को सुनना पड़ सकता है। पर उसके पश्चात जो समय है आपके लिए वो फिर भी रिस्क उठाने का है, अपने काम से शानदार तरीके से कमाई करने का ज़रूर सिद्ध होगा और परिवार का भी उस समय में सपोर्ट आपको यहाँ पे फाइनेंशियली हो, इमोशनली हो, दोनों ही मिलने वाला है। खास तौर पे ऐसे समय में एक बात का यहाँ पे जिक्र करना चाहूँगा, चाहे आप व्यापारी हैं या नौकरी पेशा इंसान, पारिवारिक स्थिति में खास तौर पे ऐसे समय में ससुराल पक्ष से कोई ना कोई बात को लेकर के मतभेद जो हैं वो बढ़ सकता है। आपकी कोई मजाक है जिसको लेकर के गुस्सा हो गए हैं, या तो फिर आपने अपनी गृहिणी से, अपनी वाइफ से कोई बात कही है वो उनके कानों तक पहुंच गई है, उस चीज़ को लेकर के इस समय में कलेश कहें या तो फिर डिस्प्यूट कहें वो जन्म ले सकता है। थोड़ा वहां पर बात करते समय या मजाक करते समय आपको परहेज करना ज़रूरी है। अब बात करते हैं व्यापारी और नौकरी पेशा लोगों की, तो ये समय के अंदर इस बात का ध्यान दीजिएगा कि सोम, मंगल और बुध ये तीन दिन जो हैं यहाँ पर बहुत सिक्योरली हमें चलना है। तो वहीं पे गुरुवार का दिन जो है वहाँ पर शाम के समय के पश्चात फिर भी थोड़ा हमें अपने ग्रह स्थिति के अंदर सुधार देखने का मौका मिल सकता है। ऐसे समय में जो भी आपके काम है, शुक्रवार शनिवार को पूरी तरीके से फोर्स से अगर आप अपने आप काम को बढ़ाएंगे, लोगों का समर्थन प्राप्त करना चाहेंगे, यहाँ तक कहूँगा जो इंसान अभी तक आपको पॉलिटिक्स के अंदर अटकाना चाह रहा था, ऑफिस पॉलिटिक्स में या किसी तरीके से कंपटीशन में आपकी इस समय में नुकसान पहुंचाने का प्रयास कर रहा था, वो भी इस समय में आपका रास्ता छोड़ खड़ा हो जाएगा। थोड़ा सा एग्रेशन को कंट्रोल में रखना है। तो वहीं ऐसे समय में गलत बातें हो, गलत निर्णय हो, या खास तौर पे ऐसे निर्णय जहां पे आपको बहुत अच्छे से मालूम चल रहा है कि रिस्क उठाने से मुझे बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, तो वहां पर अपने आप को दूरी बना लेना ज़्यादा बेहतर रहेगा। बात करें गृहिणी की, तो ऐसे समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा कि चाहे पारिवारिक जीवन की बात कही जाए या फिर अपने दाम्पत्य जीवन में, यहाँ पर मतभेद बहुत ज़्यादा बढ़ते नजर आएंगे। हर किसी के साथ में आपकी छोटी सी बात का गलत अर्थ निकाल करके आपको उत्तेजित करने का प्रयास किया जाएगा। जानबूझ के ब्लेम गेम इस समय में आपके साथ में खेला जा सकता है, जहां पर आप अपना कॉन्फिडेंस भी हारेंगी और कहीं ना कहीं ग्रह स्थिति जो है उससे अपने आप को दूर करने का प्रयास भी करेंगी। जैसे कहते हैं कि मन नहीं लगता है, किसी से बात करने की इच्छा नहीं होती, वो इस समय में स्थिति फिर भी गुरुवार तक आपके साथ में बनी हुई है और वहां पर बहुत ज़्यादा सावधानी से आगे बढ़ने का आपको राय देता हूं। यंगस्टर्स हैं तो यंगस्टर्स खासतौर पे चाहे स्पोर्ट्स पर्सन्स हैं या यंग जो एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं, आप दोनों को ही ऐसे समय में दुर्घटनाग्रस्त होने की संभावनाएं ज़्यादा बन रही हैं। इस बात का ध्यान रखते हुए थोड़ा प्रिकॉशियसली आगे बढ़िएगा। ऐसे समय में कोई भी ऐसे निर्णय या खास तौर पे दोस्तों के लिए झगड़ा कर बैठना, उनके लिए गवाही दे बैठना, इससे परहेज कीजिएगा, क्योंकि आप इस समय में खुद अपने आप को भी नुकसान पहुंचाएंगे और कहीं ना कहीं अपने घर परिवार की आर्थिक स्थिति जो है उसके अंदर भी परेशानी का कारण बन बैठेंगे।
अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो हफ्ते की शुरुआत सोमवार का दिन अवश्य शुभ है, पर यह सप्ताह स्ट्रगल का है। यह सप्ताह अपनी काफी ऐसी चीजें जो बहुत समय से खरीदना चाह रहे थे उस प्लानिंग को इस समय में टालने का है। खास तौर पे ऐसे समय में विवाद कहे जाएं, हेल्थ प्रॉब्लम्स कही जाए, इनसे संघर्ष करने का है और संघर्ष के साथ में सफलता प्राप्त करने का है। ऐसे समय में संघर्ष करने की स्थिति आपके ऊपर बहुत ज़्यादा हावी रहने वाली है। खास तौर पे एक बात का ध्यान दीजिएगा, पैसों को लेकर के, कोई भी डिसीजन को लेकर के इस समय में इन चीज़ों से दूरी बना करके रखना बेहतर रहेगा। चाहे आप व्यापारी हैं या नौकरी पेशा इंसान, इस बात का अवश्य ध्यान दीजिएगा कि ये समय आपको लॉसेस भी दे सकता है। काफ़ी ऐसे लोग जिनके साथ में बहुत भरोसे के साथ में आप चलते थे, उन लोगों से विश्वासघात भी मिल सकता है। तो वहीं पे यहाँ पर गुस्से के कारण कहा जाए या ये कहा जाए कि लगातार ओवर थिंकिंग के कारण anxiety attack, panic attack, high blood pressure, heart related problem इस समय में हो सकती है। इससे बहुत बहुत ज़्यादा आपको अपने आप को संभाल करके रखना है। ओवर थिंकिंग के शिकार जब बन जाते हैं तो इंसान नेगेटिव भंवर में फंस जाता है, एक ऐसे चक्रव्यूह में फंस जाता है जहां पर सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी को अट्रैक्ट करता है और ये इस समय में आपकी स्थिति अवश्य देखने को मिल सकती है। रविवार को जाकर के कुछ हद तक वापस रिकवरी का मौका मिलेगा, पर वो पारिवारिक स्थिति के लिए होगा। चाहे आर्थिक स्थिति की बात कही जाए या फिर बिजनेस रिलेशंस की बात कही जाए, उनके लिए फिर भी आपको सोमवार तक का इंतजार करना ही पड़ेगा। अब यहाँ पर चाहे नौकरी पेशा इंसान है, आपको सख्त तौर पे एक चीज़ कहूँगा कि यहाँ पे जो बॉस ने कह दिया वो पत्थर की लकीर है, इसके बाद में खुद का दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप ओवर स्मार्टनेस दिखाने का प्रयास करेंगे या ये कहा जाए जो उन्होंने काम दिया है उसको जल्दी से जल्दी किसी दूसरे तरीके से पूरा करने का प्रयास करेंगे, जिसके कारण आप फंस सकते हैं। ऑफिस पॉलिटिक्स के शिकार भी बनेंगे। तो कहीं ना कहीं ऐसे समय में गवर्नमेंट नोटिस कहा जाए या ये कहा जाए कोई कोर्ट केस के अंदर पेशी के लिए आपको बुलावा इस समय में मिल सकता है। बहुत ज़्यादा संभल करके ये समय, ये हफ्ता आपको निकालने की ज़रूरत है। ऐसे समय में यंगस्टर्स हैं या महिलाएं, आपको भी इस बात का ध्यान रखना होगा कि जो घर की परिस्थिति है उसको मद्देनज़र रखते हुए इस समय में निर्णय लेना बेहतर रहेगा। बिना बात के खर्च कर बैठते हैं, दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए खर्च कर बैठते हैं, अपनी कोई इच्छा है उसको किसी भी हाल में पूरा करना है, तो वो स्थिति इस समय में घर परिवार के अंदर कलेश को भी जन्म देगी, तो आर्थिक तौर पे भी घर परिवार के लिए चुनौतीपूर्ण बन सकती है। ऐसे समय में किसी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को लेकर के जिद जो आप बनाए बैठे हैं ये आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है और घर परिवार भी इस समय में आपकी इन्हीं बातों को लेकर के बहुत ज़्यादा फिक्र भी जाहिर करता नजर आएगा। यंगस्टर्स हैं तो रिलेशनशिप में खास तौर पे अगर आप हैं तो ये समय अपने कैरियर पे फोकस करने का है।
इस सप्ताह के लिए अपने पार्टनर को भूल जाइए कि वो वहाँ पर हैं भी या तो फिर वो आपकी ज़िंदगी में भी हैं, क्योंकि ऐसे समय में मिलने भर से ही आप कुछ ऐसी बात कह बैठेंगे जिसके कारण परेशानियाँ उजागर हो जाएं। किसी तीसरे इंसान के भड़काने से आप कुछ यहाँ पे गलत डिसीजन ले बैठेंगे और ये सिचुएशंस आपके लिए सिर्फ और सिर्फ और ज़्यादा स्ट्रेस और ज़्यादा परेशानियों को आमंत्रित करने वाली हैं। इस बात का ध्यान दीजिएगा। ये सप्ताह जो है ये स्ट्रगल का है, ये अपने आप पर फोकस करने का है। अब बात करते हैं धनु राशि की। तो आपके लिए सप्ताह की शुरुआत तो अवश्य शुभ हुई है। ये भी कहा जाएगा कि इस सप्ताह के अंदर चाहे फाइनेंशियली कहा जाए, अपने बिजनेस से कहा जाए, अपनी जॉब से कहा जाए, काफ़ी ज़्यादा बेहतर निर्णय लेते नजर आएंगे। कोई बड़ा प्रोजेक्ट भी इस समय में आपको सौंप दिया जा सकता है, या ये कहा जाए जो कहीं आपकी पोस्ट पे जो दूसरा कोई इंसान काम कर रहा था या फिर आपको इस समय में प्रमोशन मिला है, तो जिस इंसान की पोजीशन को आप संभाल रहे हैं तो उसका काफ़ी वर्कलोड आपके पास में आएगा। और सौभाग्य की ये बात है कि उसके वर्कलोड के साथ में उसकी पर्क्स जो हैं, यही कहा जाए कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, वो भी इस समय में आपके पास आने वाला है। अब ऐसे समय में एक बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, शुक्रवार, शनिवार और रविवार ये समय जो आपके लिए है ये थोड़ा कष्टकारक हो सकता है, फिर वो चाहे हेल्थ वाइज कहें या तो फिर ऑफिस रिलेटेड स्ट्रेस कहें, आपको उससे गुजरना पड़ सकता है। अब चाहे व्यापारी वर्ग की बात कहें या नौकरी पेशा की, सबसे पहले शुरुआत इसी सेगमेंट से करते हैं। तो आपको यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि ये समय आपके लिए और बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ लेके आएगा और बेहतर इस समय में ग्रोथ लेकर के आएगा। फाइनेंशियली सिचुएशन इस समय में स्टेबल होती नजर आएगी, तो वहीं पे अपने खर्चों पर भी इस समय में आप कंट्रोल ज़रूर करने वाले हैं। कोई ना कोई बड़ी चीज़ की खरीदारी खासतौर पर अगर करने की कोशिश कर रहे हैं, या ये कहा जाए कि इस समय में फादर से किसी तरीके से आपको गेन प्राप्त होने वाला है, तो उसके चांसेस आपके लिए बहुत स्ट्रांग और इस समय में फ्रूटफुल नजर आएंगे। ऐसे समय में नौकरी पेशा इंसान खासतौर पे, जैसे शुरुआत में आपको कहा हूं कि जो ट्रांसफ़र या पोजीशन आप अब लेने वाले हैं प्रमोशन के बाद में, तो उसके साथ में पर्क्स जो आपको मिल रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर सिचुएशंस के लिए आपको तैयार कर रहे हैं। पर इस बात का भी ध्यान दीजिएगा कि वर्क लाइफ बैलेंस जो है उसको लेकर के यहाँ पर थोड़ी सी आपके पैर डगमगाते नजर आ सकते हैं। घर को पूरी तरीके से समय ना देने पर काफ़ी चीज़ों का स्ट्रेस भी आप पर हावी हो सकता है और ये स्ट्रेस इन टर्न ना ही सिर्फ फैमिली लाइफ को डिस्टर्ब करेगा, पर आपकी पर्सनल इस समय में हेल्थ और हाइजीन को लेकर के भी एक परेशानी उत्पन्न कर सकता है। अब ऐसे समय में ये कहा जाए जो महिला वर्ग है या फिर ये कहा जाए गृहिणी है, होम मेकर्स हैं, आपको ये समय बहुत अच्छा मिलने वाला है। खास तौर पे अगर किसी चीज़ की खरीदारी है, अपने घर परिवार के अंदर कोई सुझाव है या किसी भी तरीके से कोई भी कार्य को संपन्न करने की बात है, तो उसके लिए अप्रिशिएट आपको ज़रूर किया जाएगा। रिकग्निशन अपने काम के लिए ड्यू पॉइंट पे आपको ज़रूर मिलने वाली है। और वहीं पे आपके सोशल सर्कल में कहा जाए, फ्रेंड सर्कल में कहा जाए, कोई बड़ी उपलब्धि जो आपको हासिल हुई है उसको लेकर के भी आप स्पॉटलाइट में आने वाली हैं। चाहे कहा जाए कि बच्चा इस समय में कोई अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो चुका है, दाखिला हो चुका है, तो उस चीज़ को लेके भी आपको इस समय में बहुत ही ज़्यादा अच्छी एप्रिसिएशन या बधाइयाँ मिल सकती हैं। फिर बात करते हैं स्टूडेंट्स की, यंगस्टर्स की। तो यंगस्टर्स खास तौर पे ऐसे समय में आपको ये चीज़ कहना चाहूँगा कि माता जी के साथ में या तो फिर माता जी की मदद से ये समय के अंदर कोई ना कोई बड़ी उपलब्धि आपको मिल सकती है। या ये कहा जा सकता है कि ऐसे समय में जो कोई बहसबाजी थी, जो कोई करियर को लेकर के डिसीजन में परेशानी आ रही थी, उनसे उभरते हुए अब इस समय में आप आगे बढ़ेंगे, इमोशनल भी थोड़े रहेंगे और कहीं ना कहीं कोई बड़े अचीवमेंट्स की तरफ भी इस समय में आपके कदम आगे बढ़ते नजर आएंगे। पर एक बात का ध्यान रखिएगा, खास तौर पे शुक्रवार, शनिवार और रविवार, ये जो तीन दिन हैं, यहाँ पर बहुत संभल करके अपने कदम रखिएगा। कहीं ना कहीं नई जगह पर पहुंचना, नए एनवायरनमेंट में अपने आप को ढालने का प्रयास करना, ये स्ट्रेस भी रखेगा और आपको होमसिक भी करता नजर आएगा। घर परिवार की याद इस समय में ज़्यादा सताने वाली है। फिर बात करते हैं मकर राशि की। तो अवश्य ही हफ्ते की शुरुआत एक सेकंड के लिए डगमगाते हुए शुरू हो चुकी, पर यहाँ पे घबराने की आपको बात है ही नहीं, क्योंकि ये समय आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ लेके आ रहा है, आपके लिए ग्रोथ लेके आ रहा है। वहीं ऐसे समय में यात्राएं भी लेकर के आएगा। खास तौर पे ऐसे समय में ये कहूँगा कि यहाँ पर आध्यात्मिक आप ज़्यादा बनेंगे। जो भी यंगस्टर्स एस्ट्रोलॉजी सीख रहे हैं, वास्तु सीख रहे हैं, प्राणिक हीलिंग सीख रहे हैं, न्यूमरोलॉजी सीख रहे हैं, ये समय आपके लिए सबसे बेहतरीन रहेगा, क्योंकि यहाँ पर बोलने भर से पैसा कमाने वाला काम आपका हो सकता है। कहीं ना कहीं कंसल्टेंसी का बिजनेस हो या फिर अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन से इस समय में कमाना हो, कोई क्लासेस आप दे रहे हो, कोई ट्यूशन आप पढ़ाते हो, तो वहां से आपको फायदा इस समय में ज़्यादा मिलने वाला है। अब ऐसे ही समय में ओवरऑल हफ्ता जो है ये ग्रोथ का रहने वाला है। यहाँ पे चाहे व्यापारी वर्ग और नौकरी पेशा लोगों की बात कहूँ तो आपको भी यही कहूँगा कि ये समय रिस्क उठा करके उससे पैसा कमाने का है। कहीं पर भी कोई चीज़ को, इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है। चाहे पार्टनरशिप बिजनेस है, वहाँ पे एक्सपेंशन को लेकर के चर्चाएं हो रही है, फाइनेंसेस को किस तरीके से सही तरीके से इन्वेस्ट किया जाए उस पे लेके चर्चाएं होंगी। और ऐसे ही समय में आपके आसपास के लोगों का भी सपोर्ट पूरी तरीके से आपको मिल रहा है। और ख़ास तौर पे यहाँ पे ये कहूँगा कि यहाँ पर कर्मशील ज़्यादा बनोगे, ये कहा जाए अपनी मेहनत पे भरोसा ज़्यादा करोगे। बाय चांस कोई चीज़ हो जाती है उसको लेकर के अपने ऊपर हावी नहीं होने दोगे कि किसी के कहने भर से, किसी के इन्फ्लुएंस से आपका काम हो जाए, ये हो नहीं सकता। ऐसे समय में इंसान आपको देख करके आपका काम करेगा, आपको इस समय में पूरी तरीके से अपने काम का श्रेय मिलने वाला है। जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में अप्रिसिएशन इस समय में बड़ी आसानी से आपको मिलेगा। बात करते हैं गृहिणी की, होम मेकर्स की, तो ये समय आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। और यहीं पे ये चीज़ देखने को मिलेगी कि कहीं ना कहीं घर परिवार के साथ में धार्मिक यात्राओं को लेकर के इस समय में प्लानिंग आपकी ज़ोरों शोरों से बढ़ सकती हैं। ये कहा जाए कि गया जाने की यहाँ पे किसी तरीके से कोई प्लानिंग हो रही हो या फिर हरिद्वार जाने की प्लानिंग हो, इन चीज़ों को लेकर के यहाँ पर ज़्यादा एक्टिवली प्लान बनते नज़र आ सकते हैं और यही चीज़ घर की सुख शांति को और बढ़ावा देने वाली है। अब बात करते हैं यंगस्टर्स की या ये कहा जाए स्पोर्ट्स पर्सन्स की, तो ये सिचुएशन जो सप्ताह की शुरुआत में सोमवार के दिन है थोड़ा सा संभल करके निकलने के लिए है। खास तौर पे ऐसे समय में कोई स्पोर्ट्स रिलेटेड इंजरी हो या फिर एग्ज़ाम के अंदर कहीं किसी तरीके से अपने नोट्स को घुमा देना, या एग्ज़ाम भी नहीं कहें, नॉर्मल क्लास के अंदर ही नोट्स जो आप शेयर कर रहे हैं वो यहाँ पर आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। कोई दोस्त ने जो नोट्स लिए हैं वो आपकी कॉपी घुमा सकता है। कोई भी तरीके से आपकी एजुकेशन से रिलेटेड इस समय में सोमवार के दिन आपको प्रॉब्लम झेलनी पड़ सकती है। पर इसके पश्चात जो समय है वो आपके लिए फास्ट पेस ग्रोथ लेकर के आ रहा है। आपके लिए आपके एजुकेशन सेक्टर के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी उपलब्धि हासिल करवाने वाला है। यहीं पे ये भी देखेंगे कि आउट ऑफ द ब्लू भी अगर जाकर के कोई चीज़ करनी है तो आपके हाथों में जो रीडिंग की हैबिट खास तौर में आपके अंदर है, यहाँ पर कोई ना कोई धार्मिक पुस्तक आपके हाथ में अवश्य आ जाएगी, फिर वो चाहे कोई भी हो। अब ऐसे समय में ये कहा जाएगा स्पिरिचुअली ग्रो करने का आपको टाइम यहाँ पर आ सकता है। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लिए हफ्ते की शुरुआत कहा जाए, ये कहा जाए कि गुरुवार तक का समय ये थोड़ा कष्टकारक रहेगा, खास तौर पे पारिवारिक तौर पर, चाहे माताजी के साथ में मतभेद कहा जाए या फिर अपने दोस्तों के साथ में इस समय में मतभेद कहा जाए, ये ज़्यादा देखने को मिलेगा। जो घर के बड़े हैं वो अपनी संतान के साथ में इस समय में ज़्यादा परेशान रहेंगे कि स्कूल ऑफ थॉट जो होता है, ये कहा जाता है कि जो थिंकिंग है, पर्सपेक्टिव है, उसको लेकर के इस समय में एक दूसरे के बीच में फ्रिक्शन ज़्यादा आने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं व्यापारी वर्ग और नौकरी पेशा लोगों की। तो ये ज़रूर कहेंगे कि नौकरी पेशा इंसान है वो फिर भी कैसे भी करके इस चीज़ को धक्का लगा सकता है, समय से अपने आप को गुजार सकता है। पर जो बिजनेस पर्सन है, खास तौर पे फैमिली बिजनेस में है, आप इस समय में देखेंगे कि आपकी सोच से बहुत ज़्यादा अलग सोच आपके संतान की होगी। वो अपनी सोच के दायरे पे इस समय में काम करने का प्रयास करेगा, आपके हर ऑर्डर का इस समय में उल्लंघन करता नजर आएगा, जो आपको बिल्कुल भी सहन नहीं होने वाला है। तो वहीं फाइनेंशियली और फैमिली लाइफ को लेके भी थोड़ा स्ट्रेस इस समय में आप पर बढ़ सकता है। पर शुक्रवार, शनिवार और रविवार का दिन, क्योंकि जो अंत है हफ्ते का, वो फिर भी थोड़ा आपके लिए यहाँ पे स्टेबल करने का प्रयास करेगा। पर वापस नेक्स्ट हफ्ते यहीं से शुरुआत होनी है, जो वापस से आपके लिए प्रॉब्लम्स या कहीं ना कहीं कहें स्ट्रेस को लेकर के वापस आपकी लाइफ में आ सकता है। ऐसे समय में एक छोटा सा अगर काम कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्रनाम का आपने नाम सुना होगा, उसका पाठ करना शुरू कर दीजिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा। ऐसे समय में जो नौकरी पेशा इंसान है, कैसे भी करके धक्का तो मार लेगा, पर इस बात का ध्यान दीजिएगा कि ऑफिस पॉलिटिक्स के शिकार बनाए जा सकते हो। थोड़ी चालाकी चतुराई अपने आप को भी रखने की ज़रूरत है, थोड़ा स्वार्थी अपने आप को बनाने की ज़रूरत है। दूसरों के भले के लिए तो हर कोई काम करता है, मनुष्य हैं, करना चाहिए, पर दूसरों के भले के लिए काम करके खुद को नुकसान पहुंचाना, खुद के मंतव्य को भूल जाना, यह सही नहीं है। इस चीज़ से परहेज कीजिएगा।
अब ऐसे समय में जो गृहिणी हैं, होम मेकर्स हैं, आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि छोटी-छोटी बातों को लेकर के ईगो फाइट कही जाए या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण घर परिवार के अंदर बात ना होना या फिर एक दूसरे से मन मुटाव रख लेना, ये इस समय में परेशानी उत्पन्न हो सकती है। कहीं ना कहीं आप एग्रेसिव होते हुए अपने लाइफ पार्टनर के ऊपर अपनी मनमानी करने की कोशिश करेंगी, जो और ज़्यादा आपकी प्रॉब्लम्स को बढ़ावा दे सकता है और बढ़ा सकता है और कहीं ना कहीं ऐसी कई चीज़ें रीसर्फेस कर सकता है जिसको कि आप अभी तक दबा करके बैठी थी या चाहती थी कि सामने ना आए। तो इसके लिए अपने आप का और अपनी बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। फिर बात होती है यंगस्टर्स की, ये कहा जाए स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स के लिए भी ये सप्ताह ज़्यादा अच्छा नहीं कहूँगा। खास तौर पे ऐसे समय में अगर कोई एग्ज़ाम शेड्यूल्ड है हफ्ते की शुरुआत में, तो थोड़ा अपने आप को और ज़्यादा प्रिपरेशन का टाइम दीजिए। ऐसे समय में बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस लेके एग्जामिनेशन हॉल में मत एंटर कीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं पे एक्सपेक्टेशंस के साथ में जो रियलिटी है उसका सामना होने पर रियलिटी को जीत मिल सकती है। स्पोर्ट्स पर्सन है तो आप भी इस बात का ध्यान दीजिएगा कि हर शेर के सामने सवा शेर अवश्य होता है और इस समय में ऐसे ही शेरों के सामने आपका सामना होने वाला है। फिर बात होती है मीन राशि की, तो मीन राशि के लिए सप्ताह की शुरुआत अवश्य पॉजिटिव हो सकती है। ये कहा जाए कि highly motivated, highly confident individual से आप आगे बढ़ रहे हैं, पर कहीं ना कहीं कोई परिस्थिति का गलत होना, ये कहा जाए कि दाम्पत्य जीवन के अंदर परेशानियों के कारण या फैमिली लाइफ को लेकर परेशानी के कारण अपने काम पे फोकस ना कर पाना, ये इस समय में ज़्यादा बड़ी परेशानियां उत्पन्न कर सकता है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं व्यापारी वर्ग, नौकरी पेशा लोगों की, तो ऐसे समय में अपने सीनियर्स से थोड़ा बच करके चलने की ज़रूरत है, खास तौर पे क्योंकि मंथ एंड आ रहा है, आपके टारगेट्स को आपको पूरा करना है, अपने सीनियर्स की बात को भी मानना है, उनके काम को भी इस समय में अंजाम देना है और इन चीज़ों के अंदर फंस करके अपनी फैमिली लाइफ को सैक्रिफाइस करते आप नज़र आ सकते हैं। ऐसे ही समय में घर के अंदर आक्रामक तौर पे कलेश होना, या ये कहा जाए कि कलेश इस हद तक बढ़ जाना जहां पर आर या पार वाली सिचुएशन हो, ये सामने आ सकती है। खास तौर पे ऐसे समय में आपके जो यंगस्टर्स हैं या घर के जो छोटे भाई बहन हैं, उनका फिर भी सपोर्ट मिल जाएगा, उनके सानिध्य है, उनके विजडम से थोड़ा अगर आप सोच के देखें कि उनका जो कहना है, उनका जो पर्सपेक्टिव है, वो आपके लिए फ़ायदेमंद सिद्ध हो सकता है। सोमवार का दिन फ़ायदे कमाने के लिए ज़रूर होगा, पर यही अनएक्सपेक्टेड खर्चे फिर बाद में परेशान कर सकते हैं। ऐसे समय में काफ़ी पावरफुल लोग कहे जाएं या ये कहे जाए कि अपने सीनियर से दुश्मनी मोल ले लेना, कोई ऐसी बात कह बैठना जो कि उनको पसंद ना आए, उनसे आपको जूझना पड़ सकता है। अब ऐसे समय में रविवार को जाकर के राहत तो मिलेगी, पर यह सप्ताह जो है ये स्ट्रगल का बन बैठेगा और ख़ास तौर पे ऐसे समय में नाक का सवाल बार-बार आएगा। आप सोच नहीं पाएंगे, निर्णय नहीं कर पाएंगे कि किस इंसान के सामने मुझे बोलना चाहिए, अपना स्टैंड लेना चाहिए और किसके सामने सौम्यतापूर्ण अपनी गलती को मान लेना चाहिए। ये खास तौर पे इस समय में डिसीजन मेकिंग पे भी असर डालेगा और आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन पे भी असर डालता नजर आएगा। यहाँ पर इस बात का भी ध्यान दीजिएगा, खास तौर पे गृहिणी जो हैं ये बहुत संभल करके चलने का समय आपके लिए बन रहा है।
कहीं ना कहीं आपकी जो खुद की मनमानी करने की इच्छा है, या ये कहा जाए कि मैं अपने तरीके से करना चाहती हूँ, मेरी बात को यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, मेरी बात को ज़्यादा वेटेज देना चाहिए, इन चीज़ों को लेकर के आप बहुत ज़्यादा इस समय में परेशान रहेंगी, जहाँ पर आपकी फैमिली लाइफ भी डिस्टर्ब होगी और कहीं ना कहीं पे आपकी मैरिटल लाइफ भी इस समय में परेशानी के दौर से गुजर सकती है। ऐसे समय में go with the flow attitude अगर अपनाओगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जो कहा गया उसको कर दिया, जो नहीं करने को कहा गया उसे छोड़ दिया, ज़्यादा बेहतर रहेगा। अपनी मनमानी थोपने की कोशिश घर परिवार पर इस समय में आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती है, काफ़ी ज़्यादा लोगों से दूरियां भी बना सकती हैं। ऐसे समय में दूसरों की खास तौर पे इंटरफेरेंस, या ये कहा जाए पीहर पक्ष का यहाँ पे आपका साइड लेना, आपको सीखना सिखाना, ये इस समय में और ज़्यादा आग में घी डालने का काम हो सकता है। समय रहते अपनी बुद्धि का उपयोग कीजिएगा, समय रहते चीज़ों को संभालने का कोशिश कीजिएगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा। फिर बात करते हैं यंगस्टर्स की, और वहीं पे स्टूडेंट्स, चाहे स्पोर्ट्स पर्सन्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, आप सबकी तो ये समय, ऐसे समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा, थोड़ा अपने आप को हकीकत से वाकिफ़ रखिए। ये कहा जाए कि दोस्तों ने कुछ कह दिया, आपने मान लिया, उसके साथ में उसके इन्वेस्टमेंट कर बैठे, या उसने जो फील्ड कही उसके अंदर आपने दाखिला ले लिया, तो इससे परहेज़ कीजिएगा। अपनी अक्ल चलाइए, दूसरों पर ज़्यादा भरोसा मत कीजिए। दोस्ती यारी के अंदर कई लोगों ने अपने जीवन को तबाह किया है, कहीं आप भी उनमें से ही एक ना हो जाएं, क्योंकि ये समय आपके लिए चाहे माता-पिता के साथ में मतभेद कहे जाएं, या फिर अपनी फैमिली लाइफ को डिस्टर्ब करने की बात कही जाए, गलत आरोप लगने की बात कही जाए, ये यहाँ पर देखने को मिल सकता है। छोटा सा अगर एक उपाय कर सकते हैं तो शनि शांति कलश का उपयोग अगर कर पाएँ तो सबसे बेहतर, अगर पूजा पाठ करते हैं तो। अगर नहीं तो शनि शांति साढ़े साती और ढैया निवारण कवच होता है, उसको अगर धारण कर पाएँ तो ये समय को गुजारना और ख़ास तौर पे मति का सही उपयोग करना ये मुमकिन हो पाएगा। अब बात करते हैं सप्ताह के विशेष उपाय की। पितृपक्ष चल रहा है तो ऐसे में कुछ विशेष जानकारी आपको यहां पर मैं देना चाहूंगा। सबसे पहले पितृपक्ष में पांच गलतियां जो हैं वो करने से बचना चाहिए। सबसे पहली, पितृपक्ष के दिन सात्विक आहार का ही सेवन करना शुरू करना होगा। वहां से लेके दो अक्टूबर तक की जो समय अवधि है श्राद्ध पक्ष की, ऐसे समय में प्याज हो, लहसुन हो, मांस मदिरा हो, ये खाने से परहेज करना चाहिए। साथ ही पितृपक्ष में घर में भी मांसाहारी भोजन नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि इस दिन पितरों के नाम का श्राद्ध और तर्पण किया जाता है। दूसरा, पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध कर्म करने वाले व्यक्ति को पूरे ही पंद्रह दिन तक न बाल न नाखून काटने या कटवाने चाहिए। हालांकि इस दौरान अगर पूर्वजों की श्राद्ध की तिथि अगर पड़ती है तो पिंडदान करने वाला बाल और नाखून अवश्य कटवा सकता है।
फिर बात होती है तीसरी, पशु पक्षियों को परेशान करने से परहेज। पितृपक्ष के दौरान पूर्वज पक्षी के रूप में धरती पर पधारते हैं। ऐसे में उन्हें किसी भी प्रकार से सताना बिल्कुल नहीं चाहिए, क्योंकि मान्यता है ऐसा करने से पूर्वज नाराज होते हैं और ऐसे में पितृपक्ष के दौरान पशु पक्षियों की सेवा करनी आपके लिए और ज्यादा लाभकारी सिद्ध हो सकती है। फिर ऐसे ही समय में पितृपक्ष में किसी भी तरह का मांगलिक कार्य नहीं करना है। शादी, मुंडन, सगाई, गृह प्रवेश, ऐसे कोई भी मांगलिक कार्य हैं, बड़ी गाड़ी की परचेज हो तो वो करने से परहेज करना है। यहाँ पे गाड़ी की परचेज का मतलब ये है कि डिलीवरी लेना। एडवांस पेमेंट कर रहे हैं, कोई पार्ट पेमेंट कर रहे हैं तो वो अवश्य कर सकते हैं, उसमें कोई मनाही नहीं। पर पितृपक्ष के दौरान शोकाकुल का माहौल होता है, इसलिए ऐसे समय में शुभ कार्य करने से अशुभ फल की प्राप्ति हो जाती है। फिर पितृपक्ष के दौरान किसी भी नए वस्त्र या किसी नई चीज की खरीदारी करना निषेध बताया जाता है, बल्कि इस दिन वस्त्रों का दान करना आपके लिए ज्यादा बेहतर सिद्ध होता है। खासतौर पे ऐसे समय में दो रंग की रजाई हो तो वो आप गरीबों को भेंट कर सकते हैं, अपंग होते हैं उनकी सहायता या मदद कर सकते हैं, उनको खाने के लिए कुछ सामान दे सकते हैं। वृद्धाश्रम अगर आपके आसपास में है तो वहां पर जाकर के कपड़े दान करके आ सकते हैं। ये आपके लिए बहुत शुभ साबित होते हैं और शुभ फलों की प्राप्ति भी होती है। इसी के साथ में साप्ताहिक राशिफल के लिए आज बस इतना ही। आशा करता हूं आपको ये एपिसोड अवश्य पसंद आया होगा और आपके अगर कोई भी सुझाव है, कोई कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है तो अवश्य कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, सुधारने का प्रयास जारी रखेंगे। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करते हैं और करते रहेंगे कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।